मौझूदा वक्त में विराट कोली हर पॉर्मेट में दुनिया के सबसे बहतरिन बल्ले बाजों में से एक है लेकिन कई अन्य बल्ले बाजों की तरह ही कोली को भी अपने टेस्ट करियर की सुरुआत में जूजना पड़ा था माजरेकर ने बताये कि जब विराट टीम से बाहर होने की कगार पर थे उस समय 23 साल के इस खिलाडी को कप्तान दोनी का समर्थन मिला जानिये कैसे दोनी ने बचाये विराट कोली का कोली ने भारत के लिए वंडे डेबू करने कि तीन साल बाद 2011 में अपना टेस्ट डेबू भ वापसी हुई थी जहां वे केवल एक टेस्ट खेले और उसमें दो अर्थ श्रतक लगाए इसके बाद उन्होंने ऑस्टेलिया द्वारे टीम में शामिल किया गया लेकिन मैलबन और सिड्नी में खेले गए पहले दो टेस्टों में वह फ्लॉप रहे और चार पारियों में 11 जीरो 23 और 9 रन के स्कोर ही बना सके माजरे करने का विराट कोली विराट कोली है वो हमेशा रन बनाने के तरीके ठूडते हैं उन्होंने का 2011-2012 सीरीज में कोली ने जो श्रतक लगाए था बारत उसे जीरो 4 से हार गया था उससे पहले वह इंगलेंड में भी 0-4 से आ रहे थ था वो उस समय एक युवा खिलाडी थे जो वास्तम में शिंडी के बाद बाहर होने की कगार पर थे दोनी ने उनका समर्थन किया था फिर वो पार टेस्ट में खेले और 70 रन बनाए और फिर उन्होंने माज शतक भी चड़ा वह कोली ने इसके बाद पर्त में खेले गए त एडिलेट से लगाव बढ़ता गया, 2004 में दोनी के आनुपस्तिते में टीम कप्तानी करते हुए कोली ने दो शातक लगाये थे हाला कि भारत सीरीज 2-0 से आर गया था लेकिन कोली ने चार सातक सहीद को सीरीज में 692 बनाते हुए तैल का मचा दिया, इस पार बार्डर गव पर कमेट करना ना भूले, यालडी नो सुनों की रिपोर्ट